तो गाइज़ आज हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप इस रैंप को मैन्युअली सेटअप कर सकते हैं, इसकी लेंथ, विड्थ, हाइट, इसको कितना रोल करना है, कितना पिच रखना है, सब कुछ सेटअप कर सकते हैं और कैसे मैन्युअली आप इसकी लेंथ जितनी चाहें उतनी बढ़ा सकते हैं और वो भी जहाँ तक आप चाहें। आप कैसे इतने बड़े रैंप को बहुत आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं और अपनी मनमर्जी के हिसाब से सेटअप कर सकते हैं। आप कैसे बहुत सारी गाड़ियाँ स्पोन कर सकते हैं और ये गाड़ियाँ अपने आप गायब भी नहीं होंगी। जैसा कि बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम फेस होती है कि उनकी गाड़ियाँ अपने आप गायब हो जाती हैं, ये नहीं होंगी। तो जितनी चाहे उतनी गाड़ियाँ आप ऐड कर सकते हैं, इनमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। कैसे आप स्पीड बूस्टर ऐड कर सकते हैं अपने बेस पर, रैंप पर और रैंप के बाहर भी, और ये भी विदाउट लिमिट। कैसे आप shinchan के कैरेक्टर को पुलिस वाली में बदल सकते हो, पुलिस वाली से दो पुलिस वाली, दो से हो जाएंगी चार, और वो चारों की चारों एक दूसरे को फॉलो करेंगी, जैसा आप चाहोगे वैसा होगा। चार पुलिस वाली हो गई, ये फॉलो करेंगी। हम एक न्यूट्रल भी निकाल सकते हैं जो किसी को फॉलो नहीं करेगी। कैसे आप जेम्स बॉन्ड की इस कैरेक्टर को भी इंस्टॉल कर सकते हो और ये जैसे ही एक पुलिस वाली हमला करेगी बाकी सारे पुलिस वाले इसकी तरफदारी में आ जाएंगे। तो हेलो एंड वेलकम गाइस, आज हम फिर से खेलने जा रहे हैं gta 5 और भाई आज हम करेंगे मोडिंग, वो भी एक्सट्रीम लेवल वाली। और भाई मैं आपको एक एक स्टेप बताऊंगा कि कैसे आप अपनी मोडिंग स्टार्ट कर सकते हो और कैसे उसको एक्सट्रीम लेवल तक लेकर जा सकते हो। पूरा वीडियो देखना बिना स्किप किए हुए, आपके लिए इस वीडियो में बहुत कुछ है। और भाई आज का जो कंस्ट्रक्शन है ना रैंप का, वो पूरा पूरा करने वाला है shinchan. तो भाई नेक्स्ट अब जो भी होगा वो shinchan करने वाला है। तो भाई सबसे पहले आप लोगों को आना है स्पोन मोड में, मेन्यू ट्रेनर में, और यहाँ पर आपको एक 45 डिग्री का एक रैंप सेटअप कर लेना है। भाई ये आप, मैंने तो कर रखा था फेवरेट, आपको ये मिलेगा ट्रैक के अंदर। ट्रैक के अंदर आप इसका चाहो तो नाम देख सकते हो, नाम मैं इसका आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा या फिर मैं आपको वीडियो के बीच में ही दिखा देता हूँ। ये नाम अगर आप सर्च करते हो तो आपको मिल जाएगा। फिर एक जायंट रैंप हम लोग सेटअप कर लेते हैं, दो हो गई चीज़ें। एक हमें चाहिए बिल्कुल फ्लैट लाइक 1 मीटर वाला रैंप, जिसका यूज़ हम लोग करेंगे इसकी लेंथ बढ़ाने के लिए। तो ये हमारा 1 मीटर का स्ट्रेट लेंथ। तो भाई स्ट्रेट रैंप से हमारी जो मेन रैंप होगा ना उसकी लेंथ हम लोग बढ़ाने वाले हैं। तो ये तीन हमें मिल गए। इसके बाद हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं अपना रैंप सेटअप। इन तीनों के अलावा बहुत ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो सबसे पहले हम लोग इसको थोड़ा सा ऊपर उठा लेते हैं। ऊपर उठाने के बाद इसको बीच में सेटअप कर लेते हैं, जो कि वाई से होगा। पिच से हम लोग सेटअप कर सकते हैं कैसे मूव करेगा, कितना घूमेगा। रोल से हम लोग सेटअप कर सकते हैं कि आगे की तरफ झुकाना है या पीछे की तरफ उठाना है। तो इसका आप बहुत अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं। एक्स का मतलब होता है आप कितना आगे या कितना पीछे लेकर जाना चाहते हैं इसको, रैंप को।
तो भाई उसके बाद जो हमारा फ्लैट सरफेस था, इसको वन मीटर वाले को हम लोग अटैच कर देंगे मेन हमारे रैंप के साथ। और भाई अभी तक आप लोगों ने अगर ये खुद भी ट्राई किया होगा तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम लोगों को क्या आती है कि इसका एडजस्टमेंट बहुत मुश्किल होता है। इसका एडजस्टमेंट बहुत ही ज़्यादा ईजी करने का जो तरीका मैं लेकर आया हूँ वो ये है कि भाई आप इसको है ना अटैच कर दोगे दूसरी अटैचमेंट के साथ। जैसे कि अभी मैंने इसको डिटैच कर दिया, मैं अटैच भी गया हूँ और भाई मैंने इस वाले, मैं अभी पहले इसको जाऊँगा, इसको मैंने कॉपी किया और मैंने अटैच कर दिया भाई इस वाले रैंप के साथ। रैंप के साथ अटैच होने के बाद सिर्फ मुझे एक बार ही एडजस्ट करना होगा और एक बार एडजस्ट करने के बाद मेरा जो ये रैंप है भाई ये बिल्कुल 90 डिग्री में जैसे मैंने सेटअप किया वो बिल्कुल वैसे जाएगा। तो बस मैं इसको एक बार सेटअप कर लेता हूँ। ये टच तो हो गया था लेकिन वो बिल्कुल सीधा नहीं होता, गाड़ियाँ उसमें टच कर टक्कर मार मार के जाती और वो अनस्टेबल रहता। भाई आई थिंक ये होने वाला है, थोड़ा सा और, थोड़ा और, बस बस बस, आई थिंक हो गया है भाई, ज़्यादा नहीं बचा है, ऑलमोस्ट डन। तो भाई इस टाइप का हमें सेटअप कर लेना है ताकि वो बिल्कुल भी स्टेबल रहे और बहुत ज़्यादा उसमें ना लाइक झटका नहीं आना चाहिए जब वो गाड़ी उसको टच कर रही होगी। आई थिंक ये परफेक्ट है, ये वाला जो रूट है ये बिल्कुल परफेक्ट है। हाँ इतना बैंड कर लिया हमने, बिल्कुल सही है। इसको टच कर देते हैं एक्स से, एक्स से हमें इसे पीछे और आगे ले जाने में कोई इशू नहीं आता है। वाई से लेफ्ट और राइट ले जा सकते हैं और जेड से ऊपर या नीचे। और रोल का काम बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, इसमें रोल करके आप बहुत ईजिली इसको अलाइनमेंट में ला सकते हैं। तो भाई ये ऑलमोस्ट हमारा डन हो गया है, थोड़ा सा रोल करेंगे थोड़ा पीछे और भाई डन। इससे ज़्यादा अच्छा ये नहीं हो सकता, ये बिल्कुल परफेक्टली टच्ड है। आई थिंक मुझे इसमें और ज़्यादा चेंजेस नहीं करने चाहिए। ज़्यादा ऊपर हो गया, नीचे नीचे नीचे। I think this is enough. ये बिल्कुल परफेक्ट तरीके से हो गया है हमारा। और भाई अब मुझे सिर्फ इसकी लेंथ बढ़ानी है, तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले इसी को कॉपी करूँगा अटैचमेंट को, और भाई इसके ऊपर है ना मुझे सिर्फ एक्स से इसकी लेंथ बढ़ानी है ऊपर की तरफ। और भाई ये अटैच्ड है उसके साथ, तो ये बिल्कुल उसी की लेंथ में जाएगा जैसे वो लगा हुआ था। तो भाई इसी तरीके से हम इसकी लेंथ बढ़ाते ही चले जाते हैं। और भाई जितना ज़्यादा हो सकता है ना मैं इसको बादलों के बहुत ऊपर लेकर जाने वाला हूँ, भाई वहाँ से होंगे जंप। एंड आप समझ सकते हो भाई जब आप बादलों के ऊपर से जंप करते हो ना तो आपको खुद को नहीं पता कि गाड़ी कितनी दूर तक जाने वाली है आपकी। तो भाई मैंने इसमें बिना रुके बिना थके बहुत सारे रैंप ऐड कर दिए हैं वन मीटर ईच के। और भाई ये रैंप जो आपके ऐड हो रहे हैं ना, ये आप ये समझ लो कि भाई इसके अंदर एक उन्नीस बीस का जो फ़र्क होता है वो भी नहीं होगा, बिल्कुल प्लेन होने वाला है रैंप। ऐसा जैसे कि भाई अभी अभी नितिन गडकरी ने नया बनवाया, क्योंकि उससे अच्छे रैंप आजकल कोई बना ही नहीं रहा है। तो वोट फॉर मोदी मैं भी देखा रहा हूँ आज, ठीक है। तो भाई रैंप हो गया हमारा पूरी तरह से कंप्लीट। shinchan पूरी तरह से एक्साइटेड लग रहा है क्योंकि अब ये गाड़ी है ना इसके ऊपर भगाने वाला है बहुत ही गंदे तरीके से। तो भाई ये है उसका सेकंड रैंप जिसकी बहुत मुख्य भूमिका होने वाली है। गाड़ी स्टार्ट जो होगी ना वो इस रैंप के ऊपर से वो वहाँ तक जाएगी बिल्कुल आसमान तक।
तो shinchan आ गया इस रैंप के ऊपर, भाई इस रैंप को करना है सेटअप, इसको थोड़ा सा जेड से लेकर जाएंगे नीचे। और भाई इसमें रोल बहुत, जो रोल वाला पोर्शन है वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव रहेगा। जेड से इसको नीचे लेकर जाएंगे और अब इसको रोल कर लेते हैं। रोल करके भाई ये तो आ गया, ये ऊपर आ गया यार। इसको हम नीचे इसलिए लेकर जाने ज़मीन की क्योंकि इसके जो फ्रंट वाला पोर्शन है वो ऑलरेडी जंप वाला पार्ट है यार। अगर उसको यहाँ पर जंप करा देंगे तो वो मेन उस तक जाएगा ही नहीं। तो आई थिंक इतना ठीक है, इतने पे इसको हम लोग दबा देते हैं। और भाई जो उसका बिल्कुल लास्ट वाला पोर्शन इसको जोड़ देते हैं। जितना पास रहेगा उतना अच्छा है कि वो नीचे उतरते के साथ ऊपर चढ़ने के लिए उसको मिल जाएगा गाड़ी को एरिया। जैसे वो फुल स्पीड में नीचे आएगी गाड़ी, वो बिल्कुल ऊपर जाने के लिए रेडी हो जाएगी। तो भाई अभी फ़िलहाल हमारा जो रैंप है वो है ये, यहाँ ऊपर से हमारी गाड़ी आएगी रेड रैंप से और भाई सामने वाले रैंप पर जाएगी। यहाँ पर एक बार shinchan भैया दिखा दो उनको कैसा है पीछे पीछे। हाँ ये तो पीछे की तरफ जो रैंप आपने देखा भी वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक और बहुत ज़्यादा ऊंचा है। लेकिन हमें इस बेस के लिए चाहिए एक बेस जहाँ पर हम लोग सेटअप करेंगे अपनी गाड़ियाँ। उसके लिए भाई मैं सोच रहा हूँ बिल्कुल सिंपल सा सीधा सा बेस हो, बट सीधे की जगह राउंड भी ले सकते हैं यार। आई थिंक राउंड वाला ज़्यादा अच्छा रहेगा, घुमा कर गाड़ी लाएंगे और बिल्कुल उठा देंगे, बिल्कुल गर्दा उड़ा देंगे बिल्कुल। तो भाई ये वाला रैम्प मैंने ले लिया है, इसको भी आप ट्रैक के अंदर जाके ट्रैक सर्च करोगे और उसके अंदर मिल जाएगा आपको। वाई के साथ इसको सेटअप कर लेंगे, पिच से नहीं, ये जो वाई ए डब्ल्यू वाला जो ऑप्शन है यो, इससे आप घुमा सकते हैं किसी भी ऑप्शन को। तो यहाँ पर हमारा ये ऑप्शन है, ये हो गया सेट, रैंप हमारा सेट है, इसको बिल्कुल टच कर देंगे। और मुझे लगता है ये हाँ वाइट एंड रेड के बीच में बिल्कुल ठीक है, इसको ऊपर लाओ बराबर। भाई ये इतना ज़्यादा परफेक्ट अभी मेरे को लग रहा है ना जैसे कि कुछ अलग से है ही नहीं, इसमें अटैच ही था ये पहले से ही। तो बहुत सही अभी इसका सेटअप हो गया है। लेकिन गाड़ियाँ अगर आएंगी तो भाई लेफ्ट साइड वाला हम लोग खाली छोड़ सकते हैं, बट राइट साइड वाले को हमें बिठाना पड़ेगा पूरा रैंप के साथ। बिल्कुल जी थोड़ा आगे करना पड़ेगा, ये अलाइनमेंट बिगड़ गया है, थोड़ा आगे आगे आगे, हाँ बस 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 बस, ऊपर ऊपर ऊपर, डन। भाई ये हमारा जो अलाइनमेंट है बिल्कुल बिल्कुल सही हो गया, मेटल वाला और रोड वाला बिल्कुल जुड़ गए हैं। अब भाई अभी मैं एक आपको चीज़ बताता हूँ, आपने बहुत सारी ऐसी रैंप वाली रेसेस देखी होंगी। अभी आपको एक गाड़ी के साथ सैंपल दिखा भी देता हूँ। उसमें सबसे बड़ी दुविधा पता है क्या आती है किसी भी नॉर्मल प्लेयर के मन में कि भाई अगर मैं गाड़ी लेकर उड़ गया और उस रैंप के ऊपर से कूद भी गया कई बार, तो वापस आने में जो टाइम लगेगा ना वो मेरा पूरा मसा ख़राब कर देगा। अभी मैं दिखाता हूँ आपको। तो एक गाड़ी की स्पीड है दो सौ पचहत्तर, दो सौ सत्तर, भाई दो सौ सत्तर की मेंटेन की है इसने, 269, वेरी नाइस, 268 और 268 की स्पीड पे मारा इसने जंप। और भाई गाड़ी बहुत ही ज़्यादा रॉकेट की तरह निकली है, बादल अभी भी छटे हैं और भाई जस्ट यहाँ पर ये गाड़ी गिरी है, जस्ट थोड़ी सी आगे, थोड़ी सी अगर आपने मैप में देखा है मिलिट्री बेस है थोड़ी सी आगे, अगर आप नहीं उतारते तो भाई मिलिट्री बढ़ जाती पीछे सीधा।
तो भाई जैसे अभी हम वापस आ गए ना, आपको भी बहुत ही लाइक बहुत ही अच्छा सा तरीका बताता हूँ, बहुत ही ईजी है। आपको बस कुछ नहीं करना, आपको मेन्यू ट्रेन ओपन करना, टेलीपोर्ट ऑप्शन में जाना है, लास्ट में फेवरेट में जाना है और फेवरेट वाले में करंट लोकेशन को आपको सेव कर देना है किसी भी नाम से जो आपको याद रहेगी। जैसे मैं नीचे गिरा, करंट लोकेशन पे गया और क्लिक किया और वापस आ गया मैं। अभी नीचे गिरूंगा, करंट लोकेशन पे क्लिक करूँगा और भाई वापस मैं ऊपर। तो ऐसे ही होता है यार, जब आप गाड़ी लेकर बहुत दूर जाके गिर जाओगे ना, आपको बस दो तीन ऑप्शन पे क्लिक करना और वापस आप इसी रैंप पे आ जाओगे ताकि आप नई गाड़ी के साथ दोबारा स्टार्ट कर पाओ। सो ये बात याद रखना यार, बहुत ज़रूरी है। तो अगर आप अभी तक वीडियो देख रहे हो तो भाई आपने ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट वीडियो देख लिया है। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ आपका, thank you so much for that, because यही चीज़ है ना मोटिवेट करती है इंसान को। तो अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को कर देना subscribe. अभी हम कंटिन्यू करते हैं अपना स्पूनिंग मोड। तो भाई स्पूनिंग मोड में दो ऑप्शन होते हैं, एक तो होता है आपका व्हीकल स्पूनर जो कि आप डायरेक्ट कर लेते हो किसी भी गाड़ी को। सेकंड होता है आपका आप स्पूनिंग मोड ऑन करके फिर आप जैसे कि एड ऑन पैड्स का ऑप्शन होता है, वैसे ही एड ऑन व्हीकल का ऑप्शन भी होता है। आप व्हीकल्स को जब ऐड करते हो ना तो ये व्हीकल्स आपके गायब नहीं होते हैं, पर जो दूसरे वाले व्हीकल्स हैं अगर आपने उसमें से चार व्हीकल ऐड कर लिए और आप एक लेकर निकल गए तो जब तक वापस आओगे तब तक बाकी तीन गायब हो जाएंगे। तो भाई मैंने यहाँ पर एक ट्रेन ऐड करने का सोचा, पहले नीचे रख के देख लेता हूँ, ट्रेन ही थी, ट्रेन ऊपर ऐड कर ली। भाई एक मैं इसमें गवर्नमेंट व्हीकल भी रखूँगा जिसमें मिसाइलें वगैरह तैनात हैं। तो भाई ओवरऑल हमारा ये सेटअप है पूरा का पूरा। इस सेटअप के अंदर मैंने एक ट्रेन रखी है, एक मिलिट्री व्हीकल रखा है, भाई तीन बाइकें हैं, तीनों बाइकें बहुत ही ज़बरदस्त हैं। भाई ये नॉर्मल व्हीकल्स हैं, कुछ छोटे मोटे कुछ अलग। ये भाई बर्फीला व्हीकल है, ये हिमाचल से मंगाया अभी। भाई थोड़ा ऊपर चढ़ के बताता हूँ मैं। भाई मसल कार्स भी हैं, स्पोर्ट्स कार भी हैं, सुपर कार भी हैं और भाई सेडान कार्स भी हैं और एसयूवी भी हैं। तो भाई मैंने हर कैटेगरी में से ना दो दो कारें रखी हैं इस रैंप सेटअप के लिए। और भाई मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ एक बहुत ही बढ़िया तरीका सेटअप कर सेटअप को चेक करने का। भाई ये है हमारा रैंप, ऊपर से हम लोग आएंगे नीचे और यहाँ से जाएंगे ऊपर। लेकिन अगर स्पीड बूस्टर नहीं होंगे तो फिर फ़ायदा क्या। तो भाई आप लोग बस स्पीड सर्च करोगे फिर, फिर से एड ऑन पैड्स के अंदर स्पूनिंग मोड के अंदर, और स्पीड में आपको जैसे ही ये चार वाला ऑप्शन मिल जाएगा ना, ये बेस्ट है आपके लिए। ये चार वाले मोड को सेटअप करो, फिर उसके बाद थोड़ा सा नीचे, परफेक्ट, इसको करेंगे कॉपी। कॉपी करके जैसे मैंने आपको बताया था अटैचमेंट करना है, पहले तो अटैच टू सेल्फ करना है, इसी के साथ अटैच कर दोगे आप स्पीड के साथ। और भाई उसके बाद जब जैसे ही इसको आगे बढ़ाओगे, I think हुआ नहीं, दोबारा अटैच कर देते हैं, डिटैच करो यार, हाँ दोबारा अटैच करो स्पीड के साथ, हो गया अटैच। इसके बाद जैसे ही इसको बढ़ाओगे आगे, ये बिल्कुल अलाइनमेंट में सेट होता जाएगा। तो भाई अलाइनमेंट में सेट करने के साथ साथ इसको तीन बार हो गया, चार बार हो गया, चार I think ramp बहुत हैं, इससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं है हमें, ठीक है। तो फिलहाल हमारा ये वाला रैंप हो गया है सेटअप। इसके बाद मैं बहुत सारे इसमें स्पीडोमीटर और लगाने वाला हूँ, स्पीड बढ़ाने वाले स्पीड बूस्टर्स। तो एक मैंने लगा दिया यहाँ पर, इसको थोड़ा सा पहले सेटअप करते हैं रैंप के हिसाब से, रोल करना पड़ेगा, बहुत सही, नीचे लाओ, जेड, रोल रोल रोल।
बहुत सही। इसी रोड के साथ भाई ये वाला सेटअप हो गया हमारा, और भाई और ऐड कर लेते हैं। भाई पूरा ये जो मेटल वाला रैंप है इस पर भी पूरे स्पीड बूस्टर उन्होंने लगा दिए हैं। आई थिंक कोई दिक्कत है नहीं अभी, पूरा का पूरा रैंप भर गया स्पीड बूस्टर से। और सेम चीज़ हमें करनी है इस वाले रैंप के साथ भी। तो हम लोग एक एक बूस्टर को कॉपी करेंगे और एक कॉपी करके वहाँ पर लेके जाएंगे और उसके बाद भाई पूरी स्पीड के साथ इसको पूरे पे लगा देंगे। भाई मैं तो वेट कर रहा हूँ अपनी पहले व्हीकल का जिसको मैं लेकर जाऊँगा और बिल्कुल आर पार उतार दूंगा। भाई ये नीचे चला गया, हाँ आ गया ऊपर, बिल्कुल अटैच हो गया। इसका थोड़ा सा लेंथ एडजस्ट करेंगे, बस परफेक्ट। भाई ये है बिल्कुल सही तरीका इसके अंदर अटैच करने का। भाई इसके बाद कॉपी करो और बढ़ाते जाओ आगे। तो भाई मैंने कुल मिला के अगर आप मैं आपको एग्जैक्ट एग्जैक्ट बताऊं, मैंने सौ से ज़्यादा स्पीड बूस्टर लगाए हैं पूरे के पूरे रैंप में। और भाई उसके बाद जो मज़ा आने वाला है वो अलग ही लेवल का होने वाला है। सौ स्पीड बूस्टर के साथ ये रैंप बहुत ही ज़्यादा तगड़ा परफॉर्म करेगा। और भाई एक एक करके अब इसको copy paste copy paste copy paste यही करना है। ऑलमोस्ट पूरा हो गया है। मैंने एक एक करके बहुत सारे स्पीड बूस्टर लगाए हैं, सौ से ज़्यादा स्पीड बूस्टर इसमें लगा दूंगा मैं। और भाई अब बस वेट है यहाँ से कूदने का। भाई ऊपर अगर आप देख रहे हो आपको पूरी पृथ्वी दिख रही है, आपको आसमान दिख रहा है, आपको ज़मीन नहीं दिख रही है, बस पूरी राउंड पृथ्वी आप देख सकते हो यहाँ से। स्पोनर मोड एक ऐसी चीज़ है भाई, आपको ऐसा फील कराएगी आप भाई जगत करता हो, आप सब कुछ आप ही कर रहे हो। भाई यहाँ से अगर आप देख रहे हो तो पूरे में स्पीड सिर्फ स्पीड बूस्टर दिखाई दे रहा है, रैंप तो दिख ही नहीं रहा है। तो भाई जस्ट किडिंग, ट्रेन हमने ऐसे ऐड कर दी थी, इसमें चलाने का ऑप्शन नहीं है, तो मिलिट्री व्हीकल लेकर shinchan निकल गया है। कलर चेंजिंग ऑप्शन हमेशा सभी गाड़ियों में एप्लीकेबल है, सब में हमने ऐड किया हुआ है। तो मिलिट्री व्हीकल लेके निकला है भाई, स्पीड बहुत तेज़ है इसकी, दो सौ चालीस भाई लड़खड़ा गया, बहुत भारी व्हीकल है। और यार गिर गया नीचे तो। भाई shinchan से अभी भी नहीं समझ रहा, ये तो ये डेढ़ फुट का बंदा है, इसको इतना बड़ा व्हीकल चलाने के लिए दोगे तो ऑब्वियसली नहीं संभलेगा ना यार। चलो फिर से ट्राई करते हैं, एक बार बीच नीचे से ट्राई करते हैं, ऊपर नहीं लेके जाएंगे। घुमा ले भाई। तो घुमाने के बाद shinchan थोड़ा सा और लड़खड़ा रहा है, अभी ट्राई करते हैं क्या पता ये ज़्यादा आगे तक जाएगा या नहीं। और भाई स्टार्ट तो कर लिया है, hundred and forty, hundred and thirty, hundred and forty. भाई आई थिंक ये नहीं हो पाएगा यार, क्योंकि बहुत भारी व्हीकल है तो गिरा देता है। और यहाँ से हम लोग चलते हैं वापस रैंप के ऊपर।
टेलीपोर्ट ऑप्शन में गए, favourites, save location, done. Shinchan वाले लोकेशन पे आएंगे और यहाँ पर आगे भाई। तो इसके बाद हम लोग टेस्ट करने वाले हैं बाइक पर। बाइक के लिए भाई Shinchan is not the right person because ये फिट नहीं बैठता है। तो इसके लिए भाई हम है ना मॉडल चेंज कर लेते हैं। मॉडल चेंज करने से पहले एक छोटी गाड़ी ट्राई करवा लेते हैं, बच्चा है, बच्चे की सारी चीज़ें पूरी करनी होती हैं। तो shinchan की ज़िद पूरी करने के लिए हमने उसको गाड़ी दे दी है। और भाई गाड़ी लेकर गया फुल स्पीड में, दो सौ बीस, दो सौ तीस की स्पीड में चल रहा है स्पीड बूस्टर के साथ। और भाई अलग ही लेवल की गाड़ी चला रहा है। shinchan हो गया बिल्कुल बावला। भाई एक सौ सत्तर की स्पीड पे गाड़ी गई है, लेकिन इसके टायर वायर सब बंद है क्योंकि भाई हवा में एक्सलेटर देगा क्या, नीचे गिर के धुआं तो उठ गया बट नहीं भाई। अब हम आ गए हैं मॉडल चेंजर के अंदर। मॉडल चेंजर के अंदर हम लोग लेंगे भाई ऑप ले लेते हैं, पुलिस वाली, लेडी सिंघम, हाँ कॉप फीमेल, डन। तो एक कॉप फीमेल आ गई है बिल्कुल हाथ में गन लेकर भाई, फुल यूनिफॉर्म में बिल्कुल रेडी। इनको लेके जाते हैं बाइक के साथ। और भाई बाइक को जो रेस दी है इन्होंने, क्या साउंड आया है यार भाई, बहुत ही बेहतरीन, क्या बाइक चला रही है, बहुत ही तगड़ा लुक। और भाई क्या जंप है, इन्होंने तीन चार बार तो फ्लिप मार दिया, फ्रंट फ्लिप बैक फ्लिप सब मार दिए एक साथ। और भाई गाड़ी जहाँ पर गिरी थी उसके आसपास ही ये भी गिरी है। वापस चलते हैं लोकेशन पे और भाई अब किसी गाड़ी को ट्राई करते हैं। गाड़ी में लैम्बोर्गिनी टर्जो तो नहीं, बट दूसरी जो हमारी सुपर कार है इसको ट्राई करते हैं। इनसे आई थिंक ये घूम नहीं पाएगी because after all she is a woman, women ठीक है, वो वाली वुमेन नहीं बट वुमेन, ठीक है। तो इनसे घूम तो नहीं पाई बट ये टक्कर वक्कर मार के जैसे जैसे बाहर ले आई है। और भाई अब लेकर जा रही हैं एक सुपर कार को, जो कि मेरे हिसाब से बहुत मुश्किल होने वाली चलानी, क्योंकि ये बहुत ही तेज़ हो जाती है यार। ये ऊपर से नीचे उतरी है तो दो सौ अस्सी की स्पीड पे नीचे उतरी है। अभी चल रही है भाई दो सौ बीस, दो सौ तीस की स्पीड पे, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, दो सौ प्लस की स्पीड चल रही है बहुत टाइम से। ऑलमोस्ट हमारा रैंप होने वाला है ओवर। दो सौ दस, दो सौ दस, दो सौ, दो सौ, दो सौ, एक सौ नब्बे की स्पीड पे इन्होंने किया है जंप। और भाई ऑलमोस्ट ये बाहर जाके गिरने वाला है, जिसकी कोई हद नहीं होने वाली। भाई दो सौ तीस, दो सौ चौंतीस की स्पीड तो अभी चल रही है नीचे गिरते टाइम। और भाई जैसे ये उल्टी गिरी है भाई, ये तो पैर बहुत ज़्यादा दूर जाके गिरी है। पीछे का लाइक पीछे जो बोनट था इंजन का, उसका ढक्कन गायब है। और भाई अब ट्राई कर रहे हैं हम लोग मसल कार, बहुत ही ज़्यादा जानदार, आगे से उड़ गई थी। ये बेसिकली कबाड़ से बनाई हुई है, इसमें छः टायर लगे, बहुत जानदार, लेकिन ऊपर एक लाइक जो नॉर्मल आई टेन है ना, आई टेन की गाड़ी की बॉडी रखी हुई है, उसी के इंजन से ही चल रहा है। तो बेसिकली सारा कबाड़ जोड़कर ये बनाई हुई है। और भाई ये बहुत ही तगड़ा जंप, और इसी जंप के साथ साथ ये देखते हैं भाई कितनी दूर जाके गिरता है। दो सौ अस्सी की स्पीड में तो हवा में है। और भाई नहीं कुछ भी नहीं हुआ यार, तो भाई इसी के साथ हम और ऑप्शन ऐड कर लेते हैं। इनविंसिबिलिटी तो नहीं बट क्लोनिंग कर लेता है। क्लोनिंग एज कंपेनियन, कंपेनियन जो होगा ना वो आपके साथ साथ चलेगा। कंपेनियन में आप मैक्सिमम सात क्लोनिंग कर सकते हो और वो आपके साथ साथ चलेंगे। आप गाड़ी में बैठोगे, आप गाड़ी से बैठ जाएगा, गाड़ी से बाहर निकलो गाड़ी के बाहर आ जाएगा। चार कंपेनियन क्योंकि चार ही सीट है, चार ही ऐड कर लेता हूँ मैं। भाई चार के बाद एक एनिमी ऐड किया मैंने। एनिमी हम चार को देख के डर के भाग रहा है क्योंकि हम चार है वो अकेला है, तो वो भाग तो रहा है पर वो नीचे गिर जाएगा यार। ओए आवाज़ सुनी आप लोगों ने, भाई अभी नीचे गिर गई वो क्योंकि डर के भाग रही थी वो। ये जो है ये न्यूट्रल है, ये किसी की साइड नहीं है, फिफ्थ जो है। और भाई हमारा जो मेन कैरेक्टर है उसको हम चेंज कर सकते हैं किसी से भी, बाकी जो क्लोन है वो एज इट इज़ रहेंगे। तो भाई ये बेकार है, आंटी नहीं, आंटी नहीं, आंटी, ये सारी आंटियाँ क्यों हैं? ये भी aunty, oh my god, James Bond zero zero seven double D, छोड़ो। जेम्स बॉन्ड जीरो जीरो सेवन ने अभी पुलिस वाली को मार दिया है भाई मुक्की, और यहाँ पर तीन पुलिस वाली बाहर आ गई गन निकाल के, बिकॉज उनकी साथी पर गोली चली है यार, वो छोड़ कैसे देंगी। तीनों के तीनों ने गोलियां चलाना स्टार्ट कर दिया भाई। गाड़ी में बैठ के मुझे लगा था मैं निकल जाऊंगा, लेकिन भाई इन लोगों ने पकड़ के बाहर निकाल दिया और मारना स्टार्ट कर दिया है। भाई अब इनसे लड़के फ़ायदा नहीं है, गाड़ी बैठ के निकलते हैं यहाँ से, सीधे निकाल देता हूँ भाई साहब। इनसे बच के भागना तो बहुत मुश्किल काम है। और दिक्कत ये है कि आपका जो मेन कैरेक्टर है ना, जो मेरा कैरेक्टर है, वो मैंने इनविंसिबल किया हुआ है, मीन्स वो मरेगा नहीं। तो अगर उसका क्लोन भी मैं बनाऊंगा ना तो वो इनविंसिबल रहेगा, वो मरेगा नहीं। तो भाई उनको मारना मुश्किल नहीं, नामुमकिन है। तो वो तो अगर आ गए तो आ गए, अब वो मरेंगे नहीं। अब उनको ऊपर से भी गिरा दूंगा तो मरेंगे नहीं वो। और भाई ये था बहुत ही तगड़ा जंप, आग लग गई गाड़ी में, पर चलेगा। लेकिन कितनी सुंदर है यार ये, किसी मूवी की हीरोइन जैसे बिल्कुल। जंप भी अच्छा कर लेते भाई। जैसे ही रैंप पे वापस आए भाई इन लोगों ने गोलियां चलानी कर दी हैं स्टार्ट। अब मैं क्या करूँ, इनसे लड़ने के अलावा क्या ही कर सकता भाई। क्या तगड़ा जंप मारा है, एक एक मुक्के में एक एक लड़की गिर रही है भाई, बहुत ही बढ़िया। जेम्स बॉन्ड से ट्रेनिंग ली लड़की ने आखिरकार। मुक्के और लात सब कुछ चल रहा है भाई। दोबारा जाएंगे, दोबारा मारेंगे, और भाई एक एक मुक्के में लड़की गिर जा रही है, देख रहे हो। अरे यार अगर मैं फुल स्पीड से रन करूँ, जो कि मैंने सुपर रन ऑन किया हुआ है, तो सुपर रन के साथ क्या मैं इनको नीचे गिरा सकता हूँ? बिल्कुल गिरा सकते हैं, तो ट्राई करते हैं। तो इस वीडियो को कर देंगे इसी के साथ एंड। जैसे ही ये लोग नीचे गिर जाएंगे, मिलते हैं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर देना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब और वीडियो को कर देना लाइक। और भाई इस वीडियो में आपको क्या अच्छा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताना, क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन के लिए बनाई थी मैंने। एक लड़की गई है नीचे भाई, दूसरी लड़की बच गई है, इसको भी नीचे फेंकने के लिए बस हमें यही करना पड़ेगा कि इसको धक्का देना है और जैसे ही रेंज में आए इसको बस निपटा दो इस वाले धक्के में। और भाई बिल्कुल कोने में चली गई, इस बार देंगे मुक्का और भाई डन। भाई वो भी गिर गई, हम भी गिर गए और मैं तो आ गया वापस, वो लोग नीचे रह गए। मिलते हैं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपने घर वालों को रखो ध्यान, आप सबको राम राम। और भाई आपकी सिटी में जैसी वोटिंग होना, वोट डाल के आओ और आएगा तो मोदी ही।